Part four, fifteen P Q plus fifteen plus nine Q plus twenty five P. Fifteen P Q plus fifteen plus nine Q plus twenty five P. अब इस क्वेश्चन में भी हमें दो दो के पेयर बनाने हैं, बट इस क्वेश्चन को करने से पहले हम थोड़ा ओरल वर्क अगर देख लेते हैं तो अगर हम ये दोनों टर्म्स में से 15 कॉमन लेते हैं तो ब्रैकेट में पी क्यू बचेगा और इधर प्लस वन बचेगा। यहाँ पे हम देखेंगे 9 और 25 में कोई नंबर कॉमन भी नहीं है और वेरिएबल क्यू और पी में कुछ भी कॉमन नहीं है, तो ब्रैकेट में पी क्यू वाला वेरिएबल कॉमन हमें नहीं मिलेगा। इस प्रॉब्लम को सॉल्व करने के लिए हम दो टर्म्स को स्विच कर लेते हैं, एक्सचेंज कर देते हैं। आई मीन 15 और 9q को हम उनकी प्लेसेस को एक्सचेंज कर सकते हैं, क्योंकि प्लस में कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा। अगर हम 9q को पहले लिख लें, 15 को बाद में लिख लें, कोई भी फ़र्क नहीं पड़ेगा। हाँ, वेरिएबल कॉमन लेने में हमें ज़रूर फ़र्क पड़ जाएगा, इसीलिए हमने 15 और 9q को एक्सचेंज किया। अब ये दो टर्म में से जब हम कॉमन लेते हैं 15 और 9, ये दोनों नाइन थ्री के टेबल से जा सकते हैं। पी क्यू और क्यू में हमें क्यू वेरिएबल कॉमन मिलता है। अब हम देखते हैं हमारे पास ब्रैकेट में अंदर क्या बचता है, थ्री फाइव ज़ा फिफ्टीन, क्यू बाहर आ गया, सो पी बचता है इधर। 9 जो है वो 3 की टेबल में कब आता है, थ्री थ्री ज़ा नाइन, क्यू बाहर आ गया। अब ये दोनों टर्म्स में हम देखें 15 और 25 में, तो दोनों किससे डिविजिबल हैं, 5 से डिविजिबल हैं। 5 की टेबल में 15 कब आता है, थ्री ज़ा, 25 कब आता है, फाइव फाइव ज़ा, और पी बचता है। अब हम देखते हैं चार टर्म्स में से हमने दो टर्म्स बना लिए हैं, five P plus three, three plus five P, same चीज़ है, अंदर के एलिमेंट्स ब्रैकेट के हमारे सेम है, तो हम ब्रैकेट्स को ही कॉमन ले सकते हैं, यानी फाइव पी प्लस थ्री हम कॉमन ले सकते हैं। हमारे पास अब इधर बचता है थ्री क्यू प्लस इधर बचता है five, so these are our factors.